नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने फेवरेट डूटूब चैनल 3 लिटिल डुटर में दोस्तों आरे चनल पर आपको केंद्री डेल एडमिसन समंदित छोटी-छोटी लेकिन महतपूर जानकारियां दी जाती हैं जिससे आपके बच्चे के अडमिसन में कोई भी प्रॉब्लम ना हो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे MPHRM कोटा लिष्ट के डेट के बारे में और कैसे आपको MPHRM कोटा लिष्ट को चेक करना है कि आपके बच्चे का नाम आया या नहीं उसके बाद अगर आपके बच्चे का नाम आ जाता है MPHRM कोटा के लिष्ट के थुरू तो आपको क्या-क्या डॉकुमेंट लगाने होते हैं एडमिशन के टाइम पर इस पर हम स्टेप बाई स्टेप और पूरी डिटेल जानकरी आप इस वीडियो में आपको देने वाले हैं तो दोस्तों आ आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को skip मत करिएगा वीडियो को पूरा देखिएगा अधरवाइस हो सकता है कि कोई important point आपसे मिस हो जाएगा और दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि बहुत सारे हमारे वीवर्स हमारे चैनल को देखते हैं लेकिन सस्क्राइब नहीं कर कोटा के लिष्ट कब आएगा चूंकि MPHRM कोटा कोई fix date नहीं होती है दोस्तों किंद्री विडाले संगेटन का जो official schedule है उसमें भी आप देखे होंगे कि उसमें MPHRM कोटा के लिए कोई भी date उन्होंने नहीं बताया कि किस date को MPHRM कोटा लिष्ट आएगी परन्तु जैसा की रिवाई सेडूल में सभी admission के last date 30 अगस 2021 दिया है अता MPHRM कोटा का admission भी 30 अगस 2021 तक ही होना है इस तरह हम कह सकते हैं कि MPHRM कोटा के list जुलाई के आखरी सब्ता से आना सुरू हो सकती है MPHRM कोटा के list हमेसा समान admission होने के बाद ही आती है जैसे कि अभी जो journal admission चल रहे है जो online application form अगर भर के चलते हैं होते हैं जो admission उसके बाद जो MPHRM कोटा के list आती है वो आती है तो दोस्तों इससे आपको एक अंदाजर लग गया होगा कि 30 अगस 2000 के पहले पहले यानि कि जुलाई के आखरी सब्ता तक जो MPHRM कोटा के list है वो आ सकती है दोस्तों हमारा जो द कैसे आपको list में अपने बच्चे का नाम देखना है तो दोस्तों यह देखने के लिए मैं आपको एक डेमो के तौर पे website लेकर चलूँगा और वहाँ पर दिखाऊंगा कि कैसे आप अपने बच्चे का MPHRM कोटा के list में नाम को चेक कर सकते हैं तो चले चलते हैं अपने computer क स्क्रीन पर दोस्तों MPHRM कोटा लिस्ट चेक करने के दो तरीके हैं पहला तरीका है कि आप केंद्रवी देले संगटन की official website पर जाकर चेक कर सकते हैं जो kv.nic.in है और दूसरा तरीका है कि आपने जिस केंद्रवी देले में अपने बच्चे का नाम recommend करवाया है MP से उस कें announcement section में HRM या MP quota की list को देख सकते हैं तो मैं दोनों करके आपको पताऊंगा जो आपको आसान पड़े वो आप कर लिजेगा वैसे जो केंद्रवी दर संगटन की official website वाली है वो थोड़ा सा tough कर पड़ती है क्योंकि उसमें आपको coupon नंबर पता होना चाहिए जो MP द्वारा coupon द आपको इस पर क्लिक करना है उसके बाद आपको जाना है किंद्री वीद्यली संगटन वाली website पर जाते हैं तो आपके सामने home page खुल के आ जाता है तो इस तरीके से home page खुल के आ जाएगा उसके बाद आपको जाना है हैं academics में उसके बाद आप देख सकते हैं 9P में पर लिखा हुआ है admission under MP quota भोस आप दिख सकते हैं कि यह लोग सभा आदर हैं कि यह लोग सभा के जो MP है एडमिशन अंडर MP लोग सभा और लेटर यहां पर आप देख सकते हैं यह कूपन नंबर से यहां पर बहुत सारे आये हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर और कुछ इंफोमेशन नहीं दी हुई है सिर्फ कूपन नंबर दिया हुआ है तो 2021 का मैं नहीं दिखा रहा हुँ मैं पुराना दिखा रहा हुँ ताकि आपको क्लियर रहे कि कैसे देखना है अपने बच्चे का लिस्ट में नाम तो यह लोग सभा MP कोटा लोग सभा कहे और लेटर है इनमें मैं से मा लिजे एक्जांपल के तोर पे आपका जो MP का कूपन न यहाद दिला दो यहाँ पर लिखा है सांसद संसुती पर प्रवेश आदेश मसलब सांसद के रिकमेंडेशन पर एडमिशन का और है तो माननी सांसद यह जो सांसद उनका नाम यहाँ पर दिया हुआ है तो उन्होंने देखिए यहाँ पर 10 बच्चों का नाम रिकमेंट किय है ये इनका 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 तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इन्हों ने किस किस क्लास के लिए रिक्वेंट किया है और किन किन केवी में इनका नाम रिक्वेंट किया है इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं यहां पर भी couple नंबर पता होना चाहिए तो सपोच ग्जांपल के तोर पर noso 4 है मान लेते हैं तो यहां पर आप करिए दोस्तो में पुराना है 2020 का है क्ँअब की 2021 का भी आया नहीं है मैं डेमों के ताओ पर आपको दिखा रहा हूं कि कैसे आपको अपने बच्चे का नाम लिस्ट में चेक करना है तो आप देख सकते हैं यहां पर अमन मिश्रा गित्सा बेरा इस तरीके से उनका फादर का नाम कॉंटेक्ट नंबर क्लास और कौन से कीवी में उनको रिकमेंड किया गया है कीवी का नाम इस तरीके से आता है और आगे यहां पर इंस्ट्रक्शन्स लिखे होते हैं विद्ध्यार थी अतवक केंद्री दल्र संग्टन के वर्तमान प्रविस दिशान अर्देश का 2021 करनुसार पात्र होना चाहिए यानि कि जो भी इलिजबिल्टी क्राइटेरिया उसकी हिसाब से भी जो इस्टुडेंट है वो इलिजबल होना चाहिए कंद्री दल्रमेंट अमिशन के लिए और यहां पर आप देख सकते हैं कि एत्तीस अगस 2020 लाश्ट ट्रेट थी पिछली बार ठीक जो इसटे बड़ा के बार पता होना चाहिए तो सारे पिर आप पर नहीं पता होता है तो है किसे अपने बच्चे का MP Quotals check करेंगे इसके लिए मैं सबसे आसान तरीका बताता हूँ आपको सिर्फ यहाँ पर उस केंद्रीविद देले का नाम सर्च करना है जिसमें आपने MP से अपने बच्चे का एडमिशन रिकमेंड करवाया है उस केंद्रीद देले का नाम सर्च करना है एक्जामपल के तोर पर मैं यहाँ पर केवी दुर्ग लेता हूँ केवी दुर्ग जो है वो 36 गड़ी स्टेट में पढ़ता है तो आप अपना केवी सर्च करिएगा जिस भी केवी में आपने MP से रिकमेंड करवाया केंद्रीद देले सर्च करिएगा उसके बाद आप केंद्रीद देले की personal website वर महोँच जाएंगे वो केंद्रीद संघंटन की website ती यह particular केंद्रीद देले इसकूल की website इनकी जो लोग सभा Constituency है यह दुर्ग है ऐसे ही आप अपना देख लिजेगा कि आपका जो लोग सभा Constituency है वहाँ पर क्या दिखा रहा है उसके बाद आपको आना है नीचे आप आएंगे आनांसमेंट वाले सेक्षन में तो अनांसमेंट में लेटेस्ट में ही दिखायेगा आपका यहीं पर आपका शो होने लगा कि MP Kota, HRM Kota, मैं पिछले साल का आपको दिखा देता हूँ, क्योंकि इस साल का भी आया नहीं है, तो हम next करके जाते हैं पिछले साल में, तो आभी यहाँ पर clearly देख सकते हैं, लिखा है, MP Kota order later against coupon number 737, यह MP Kota की list है, और MP Kota coupon number 840, यह भी MP Kota की list है, औरада Mm Kota, यह भी आपका है HRM Kota के list है, तो दोस्तों यह पिछले साल का है, मैं एक भार फृर से आपको याद दिला दू, आप देख सकते हैं, आप डेट पड़ी हुई है, 69-2020, मैं डेमो के तावर पे इसको दिखा रहा हूँ कि आपको कैसे देखना है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको आसानी से मिल जाता है, उसी किंद्री विदाले में जहाँ पर आपने बच्चे का नाम चिक कर सकते चाहिए अगर आपने HRM से करवाया है recommend, मालेजी किंद्री विदाले दूर के लिए तो आप यहाँ पर download करके देख सकते हैं, और अगर आपने MP से recommend करवाया है, तो आप यहाँ पर download करके देख सकते हैं, इस पर आपने बच्चे का नाम चिक कर सकते हैं, कि MP ने आपके बच् इस class के लिए और कौन से कंद्री विदाले करे रिकमेंट किया है, तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, कि आनन्द कपूर तमार कर इन्होंने 2 दूर कंद्री विदाले के लिए, और इनको जो है, जगदल पूर कंद्री देख लिए, ऐसे से करके मतलब इनने recommend किया है, तो यह जो last date है सभी admissions की वो 37 अगस 2020 है तो मुझे आशा है कि जुलाई के अंतियम सब्ता यह 15 जुलाई 10 जुलाई के आस पास तक जो MP कोटा और अचारम कोटा के list है वो आ सकती है तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने बच्चे का MP कोटा या अचारम कोटा में नाम देख सकते ह हैं दोस्तों यहां तक तो बात हो गए कि MP HR कोटा के list कब तक आएगी और दूसरी step में आपने देखा कि कैसे आपको list चेक करना है यानि list में कैसे आपको अपने बच्चे का नाम चेक करना है मैंने दो तरीका बताया दोनों अलग-अलग हैं जो आपको सही पड़े आप उस एक important part लिखी होती है कि अगर MP दोर आपके बच्चे का admission recommend कर दिया जाता है तो आपके बच्चे का admission हो जाएगा लेकिन दोस्तों यहां पर किंद्री वी देले संगठन दोर एक बात और कही जाती है कि आपका बच्चा किंद्री वी देले का जो guideline है उसके हिसाब से eligible होना चा जो benefit मिलता है reservation benefit मिलता है वो फिर consider नहीं किया जा सकता हो सकता है कि आपको फिर general as a general trade किया जाए तो यह आपके लिए सही नहीं है तो आप जितने भी तरह की eligibility आप fulfill करते हैं वो सारे documents आप दे दे, birth certificate लगेगा ही उसके बाद जो है अगर income है अगर आप low income group से हैं तो income certificate भी ल जो एक journal admission में जितने documents लगते हैं वो सारे documents आपके MP quota के थरू admission होता है उसमें भी लगते हैं क्योंकि school में जो आपके बच्चे का admission हो जाएगा भले ही वो MP quota के थरू हुआ हो लेकिन उसका एक record तो maintain किया ही जाता है ना उसमें बच्चे का बच्चा कौन सी caste category से belong करता है बच इस पर हमने पहले ही वीडियो बना रखी है कि क्या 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 डॉकुमेंट्स लगते हैं admission के टाइम पे तो वो सारे documents आपको ready रखने है MP quota के थरू अगर आपके बच्चे का नाम आ जाता है उसके बाद आपको किंद्री विद्यले में जाकर वो सारे documents दिखा कर अपने अपने बच्चे का नाम recommend करवाया है MPI HRM quota के थरू तो दोस्तों इस तरह के वीडियो हम time to time लाते रहते हैं थोड़ी मेनत करके बनाते भी है थोड़ टाइम भी लगता है तो दोस्तों आप अगर एक छोटी से like कर देते हैं तो हमें और भी ज्यादा मनोबल मिलता है कि हम इस तरीके से वीडियो जो है धून धून कर छोटे छोटे टॉपिक पर जो की बहुत ही rarely मिलते हैं इस पर हम वीडियो लाते रहें तो दोस्तों वीडियो को like जरूर कर दीजेगा और चैनल पर नए हैं तो please चैनल को subscribe कर लेजेगा क्योंकि बहुत सारे है मारे वीवर्स वीडियो को देखते हैं लेकिन चैनल को subscribe नहीं करते हैं और घंडी वारने निशान भी दबा दिजेगा ताकि आपको time to time सारी notification मिलती रहे हम मिलेंगे अपने next वीडियो में एक नए और interesting topic यानि कि जवाब के लिए जरूरी हो उस topic के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ टेक केर